My dear students I welcome you to the lecture of compulsory English in this lecture we are going to discuss about developing a thought makcha lecture मने पाइलो होता आपण की प्रेसी राइटिंग काशी गराईचि मुठड़ा पैसेज दिला स्टो त्याला संक्षिप्त अरुपत लीहां हो लगत हो यह तक दी उल्टा है यह तुम्हाला एक और दिली जटे एका लाइन सा तुम्हाला एका पैसेज मादे रुपांतर कराया जासथ हो यह उटी प्रक्री है आत मोठा चोटा के लहा है यह चोटा मोठा कर रही जासत। डिवलोपिंगे थॉट और एक्सफड़ इन आइडिया इस यूजफफुल एक्सराइज जजे गिव्ग यूज़ प्रक्तिसिंग एसे अंड आर्टिकल राइटिंग नोट्स टेकन इन लेक्चर और दूरिंगे टॉक और फ्रम इन्फरमेशन टेकन प्रम इन्टरनेट और अबुक ता डेवलोपिंगे थॉट्ट मंझे विचारा था विकास किम्वा कल्पन अविस्तार एक्सपांडिगे नाइडिया है यूस्फूल एक्सिसाइज है अतीशे ब्योंक शाध्या है कारण अपले ला आयात सराव मिरतो एक अचल रिटिकल राइटिंग आही ता तले नोट्स गेतो आपन लेक्चर गेतो आइकतो कि वा बोला तस तो त्यातोर आपन इन्फरमेशन गेतो कि वा इंटरनेट बदून इन्फरमेशन गेतो कि आप उस्ता कात हुऑ टेशिया नूस्कारतों सवश्चोट्या ती बिदा कि पासीव और स्कक्राश kपर्ण से सब्सक्राणsystem मुट्था करें अलेरी ने है'll थَّ पेसरी त्रूट्व में आझासटरे और सब्सक्राणि कि यह एंचा बाहन दे़्जे है सारांच लिखाने जा एक दम विरुद्धा है प्रेसी राइटिंग में दे मोठ्याचा छोटा करो लगत याथ छोट्याचा मोठ्याचा करावा लगत How to develop an idea into a passage एकाजी संकल्पन तुम्हाला उतारत कशी परावर्तित कराईची त्याचा बद्दल कया था पॉइंट्स दिले त्याचा आपनाम भैस करोया Number one, read the given thought carefully and reflect on its meaning पहले तु विचार, आज पुरूख वाचा अंटे चा अर्था वर विचार करा This step is very important ये तीशे महत्वची पाई जी है Make sure you correctly understand the idea contained in the given line Else you will make a mistake Number two, the idea or thought given to you usually expresses a conclusion A moral or an opinion जी कलपना के विचार तुमाला दिलेला है तो सामन्यता काई करतो एक अंतीम समापन व्यक्त अकरतो एक आदा नहीतिक धड़ा देतो कि वह एक अदम मत्यक्त के लिए जाता Concludinging remarks अस्तुत्यात In order to expand this into a passage You can present the thought process That will lead to this conclusion Moral opinion Number three, you can expand the idea by A explaining it, B giving illustrative examples, C adding extra details and D offering proof तो तुमीही जी कलपना है, तीजा विश्तार करता न काई कर शकता है पहले A explaining it तीजा विश्तार करा विश्यद करा दिला स्पष्ट करून सांगा B giving illustrative examples, दूसरो सोधारंड स्पष्ट करा उधारंड दिया C adding extra details तीजा जास्ती चा महत्वा चा थप्षील दिया And D offering proof अंच उध्या चाई करा पूरावा दिया तौथा मुद्दा Fourth, cover every aspect of the idea given to you However, no extra material should be added Which is not strictly relevant to the topic If a word limit is stated, do not go beyond it If you are asked to provide a title for the expanded passage Do not repeat the given line as your title If you are asked to provide a title for the expanded passage Instead try and think of a word or phrase that captures the idea in your own words त्यायवजी काय पर एतना करा कि एकाता शब्द की वह एकाती फ्रेज गिया एकाता बाग प्रचार गिया जहामदी ती आइडिया बंदिस्त हूशकिल अंती तुम्चे शब्दात मांड़ा अनि 6th, always check for errors in grammar, spelling and punctuation at the end अनिशगे शब्दाती ग्रामर मदले चुका शोदून काला, spelling चुका शोदून काला अनि विराम चिन्ना चुका शोदून काला शब्दाती त्याम्दे तुम्चे तो नचा तो घ्ड़ोपि एक्दम एरर फ्रियो this is all about part one of developing a thought thank you very much